लोकसभा चुनाव और गांडे विधान सभा उपचुनाव को लेकर किसान जनता पार्टी की एक बैठक मंगलवारक और बरगंडा के एक आवास में हुई जिला अध्यक्ष श्यामू बासके ने बैठक की अध्यक्षिता की बैठक में सरोसंबंदी से निर्ने लिया गया कि पार्टी का रेजिस्टेशन नहीं होने की वज़ा से पार्टी इस बार लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ेगी लेकिन गांडे विधान सभा उप्चनाव में किसान जनता पार्टी के लोग गिर्डी जिला के किसानों को न्याय दिलाने के लिए अपनी पूरी शक्ती जोकेगी पार्टी के कारेकरता गांडे विधान सभा के मददाताओं के पास जाएंगे और उनसे निविदन करेंगे कि तिसरी के अंचल आधिकारी तिसरी अंचल के 32 मौजा के गरीब आदिवासी मुलवासी किसानों से रेजिस्टर 2 का प्रमानित प्रतिलीपी देने के लिए प्रत्यासी किसान हित में काम करेगा उसके पक्ष में कारे किया जाएगा तिपन ठाकुर, ठामभी मंडल, सबीना सोरेन, सलोनी मरांडी, मालो सोरेन सहित लगभक सभी संस्थापक सदस्य उपस्थित रहे आज किसान जंता पार्टी के कार्याले में किसान जंता पार्टी के संस्थापक सदस्यों की बैठक हुई बैठक में यह हंद्रने लिया गया कि आगामी गांडे विधान सभाज चुनाव जो होने जा रहा है उस चुनाओं में किसान जंद्दा पार्टी के तमाम संस्थापक सदस गांडे छेत्र की मतदाताओं के पास जाएंगे और उनसे यह अपीर करेंगे कि किसान जो रश्टर 2 के लिए महनों दिन तक धरना दिया सरकारी रसीद कट गया है फिर भी उनको रश्टर 2 नहीं मिर रहा है किसान का रसीद नहीं कट रहा है तो जितना भी लंबित आवेदन उसको जो है यहां से मानटिय मुख मंत्री बुर मुख मंत्री की पतनी स्रीमती कलपना सुरेंजी चुनाओं लड़ना होगा तो किसान जंता पार्टी और कल्पना सोरेन को हाराने का कर जो है सो काम किया जाएगा